हमारे इस खास सेगमेंट एक्सप्लेनर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिवानी पांडे। एक्सप्लेनर में बात हम करेंगे पाकिस्तान और ईरान के बढ़ते तनाव के बीच, क्योंकि जिस तरीके से ईरान ने बीते मंगलवार को हमले किए पाकिस्तान के आतंकी संगठन जैश अल अदल पर, जिसमें तीन घायल हुए हैं और दो की मौत हुई है, उसके बाद पाकिस्तान ने उसी वक्त साफ कह दिया था कि वो भी इसका बदला लेगा और पाकिस्तान ने इसका बदला अब ले लिया है, जिसके बाद पूरी दुनिया में इसकी हलचल है कि आखिर पाकिस्तान ने तुरंत की तुरंत अपना बदला पूरा कर लिया। पाकिस्तान ने जो हमला किया वो ईरान के अंदर घुसकर हमला किया है और इस हमले में सात लोग मारे गए हैं। तो ये बड़ा हमला पाकिस्तान की तरफ से बड़ी जवाबी कार्रवाई मानी जा रही है, क्योंकि इसका ऐलान पाकिस्तान पहले ही कर चुका था। और ईरान और पाकिस्तान के बीच का ये जो तनाव है ये बहुत पहले से ही है, लेकिन इस बीच अमेरिका का साथ पाकिस्तान को मिल सकता है। हालांकि पुरानी दोस्ती रही है पाकिस्तान और अमेरिका की, लेकिन कुछ यहाँ पर तनाव भी देखने को मिला। लेकिन वापस अगर ये युद्ध और ज्यादा लंबा खींचा या फिर बढ़ता है या फिर ईरान अगर हमले अब नहीं रोकेगा, इसके बाद जवाबी कार्रवाई उसकी ओर से भी एक बार फिर की जाएगी, तो इसकी आशंकाएं भी जताई जा रही हैं विशेषज्ञों द्वारा कि ये युद्ध और लंबा खींच सकता है। और अगर युद्ध लंबा खींचा तो ईरान और अमेरिका तो दोनों एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हैं। ऐसे में अमेरिका पाकिस्तान की मदद को जरूर आगे आएगा और फिर एक मौका पाकिस्तान के पास फिर से होगा कि वो अमेरिका का विश्वास जीते। हालांकि चीन ने पहले ही कह दिया है कि वो पूरी तरीके से सहायता करने के लिए तैयार है, लेकिन चीन के लिए जो अड़ंगा यहाँ पर अड़ंगा लगाने वाली बात है वो ये कि चीन का दोस्त ईरान भी है और पाकिस्तान भी है। पाकिस्तान के भी साथ उस, उसके अच्छे संबंध हैं और मिडिल ईस्ट में, मध्य पूर्व में ईरान के साथ भी चीन के संबंध बेहद अच्छे हैं। और चीन चाहता है कि ये जो संघर्ष है दोनों के बीच, ईरान और पाकिस्तान के बीच की लड़ाई और लंबी ना खींचे और यहीं पर खत्म हो जाए। हालांकि दोनों ने एक दूसरे पर अटैक यहाँ पर कर दिया है, लेकिन ईरान को एक तरीके से उकसाया है पाकिस्तान ने और हो सकता है ईरान फिर से अटैक करे वहां के आतंकी संगठनों पर जो बार-बार ईरान पर हमला करते रहते हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है तो चीन के लिए सबसे ज्यादा मुश्किल घड़ी वो होगी कि आखिर वो साथ किसका देगा, ईरान का या फिर पाकिस्तान का। क्योंकि अगर अपने दबदबे को कायम रखना है चीन को मिडिल ईस्ट में, जहां पर इसराइल और हमास की जंग चल रही है, उस क्षेत्र में, उस पूरे क्षेत्र में, तो ईरान पर उसको अपनी पकड़ मजबूत करनी होगी और पाकिस्तान को भी वो ऐसे नहीं छोड़ सकता। लेकिन पाकिस्तान अगर ये लंबा युद्ध खिंचता है तो पाकिस्तान को साथ मिलेगा कई सारे अरब देशों का, क्योंकि जितने भी अरब देश हैं वो नहीं चाहते कि ईरान आगे बढ़े मिडिल ईस्ट में, उसकी जो शक्ति है वो और ज़्यादा और जो ताकत है उसकी और ज़्यादा मजबूत हो। ऐसे में तमाम जो अरब देश हैं वो भी पाकिस्तान के फेवर में आ जाएंगे और अमेरिका तो पाकिस्तान के फेवर में आएगा ही आएगा। तो आगे अगर ये युद्ध खिंचता है तो हो सकता है बहुत सारे देश एक बार फिर से बढ़ते हुए यहाँ पर नजर आए। हालांकि आपको बता दें कि इससे पहले दो युद्ध अब भी लगातार चल रहे हैं। रूस यूक्रेन का युद्ध जिसको अब लंबा वक्त हो चुका है और अब भी वो युद्ध थमा नहीं है। रूस और यूक्रेन अब भी एक दूसरे के आमने सामने है और जो दूसरा युद्ध इस वक्त चल रहा है इसराइल हमास, ये आप सबको पता ही होगा, लेकिन वो भी अभी थमा नहीं है। और ऐसे में ये जो तीसरी सुगबुगाहट है इसने सारे देशों के मन में बहुत सारे विचार पैदा कर दिए हैं कि आगे क्या होगा, क्या ये लड़ाई लंबी खींचेगी या फिर नहीं। आपको क्या लगता है चीन आखिर किसका साथ देगा या अमेरिका पाकिस्तान का साथ देगा या फिर नहीं? आप कमेंट सेक्शन के जरिए हमें जरूर बताइए।